नमस्कार जी, स्वागत है आपका एक बार फिर adhyayan mantra के यूट्यूब चैनल पर। आज बेटा जी जो बात करेंगे वो करेंगे आज हम REASONING की, और ये REASONING के जो कुछ टॉपिक होंगे जो लगातार आपके लिए आएँगे, ये ना बेटा शॉर्ट समराइज टाइप टॉपिक होंगे, पूरी डिटेल नहीं, बट इतना होगा कि ये आपके ना एग्जाम में से अगर इनसे कोई क्वेश्चन आएगा BLOOD RELATION या फिर दूसरे टॉपिक सोलरिज्म कैलेंडर या क्लॉक या कुछ भी, आप उससे इजीली कनेक्ट कर जाएँगे। बस थोड़ा सा बिल्कुल शॉर्ट करके समझा रहा हूँ, मतलब 10 से 15 मिनट लगेंगे टॉपिक में समझना और अपना क्वेश्चन सोल्व करिएगा। इसके लिए मैं कुछ असाइनमेंट भी दे रहा हूँ आपको, तो असाइनमेंट भी सोल्व करिएगा, नीचे PDF LINK अवेलेबल होगा जैसा मैंने कहा था आपने। तो ये जो टॉपिक होंगे ये आपको जो मदद देंगे कहाँ देंगे मैं बता दूँ आपको। फिलहाल तीन रिसेंट जो एग्जाम आ रहे हैं, एक जो 18 तारीख से शुरू हो रहा है यूजीसी नेट, 22 तारीख को जो है वो क्या है केवीएस का, और उसके बाद बेटा जो सिक्स ऑफ जनवरी को UP-PRT। तो आप तीनों एग्जाम में से किसी भी एग्जाम में देखेंगे, क्योंकि सब में ना इनका रेशियो इक्वल ही आ रहा है इस बार, क्योंकि पहले केवीएस में ज्यादा आता था, नेट में तो वही एक दो सवाल हर बार BLOOD RELATION से आया है, केवीएस में भी आएगा ही आएगा और UP-PRT में। तो इससे ना बड़ा आराम से और आसानी से समझेंगे क्वेश्चंस के साथ। तो कैसे है, पहले इसकी बेसिक एक नॉलेज समझ लो वो क्या है। तो जो बेसिक नॉलेज की बात करते हैं तो हम सबसे पहले टॉपिक का तो नाम लिख ही लेते हैं, वैसे आपके पास ऊपर उसमें है भी स्क्रीन पर। तो जो BLOOD RELATION है इसको जो हम नाम देते हैं, हम क्या नाम देते हैं, खूनी संबंध। तो आप खूनी संबंध, भाई ब्लड का मतलब खून, लेकिन अब अगर शुद्ध हिंदी बोलोगे तो फिर आप लोग बोलोगे रक्त संबंध चलेगा। तो इसका मतलब ये तो मेरी तरफ से। अब ना रिलेशन ना बड़ा कंफ्यूजिंग वाली चीजें हैं, जैसे रिलेशन को लेके ना आप कौन किसका चाचा मामा ताऊ एक्स वाई जेड बलाना बलाना पता नहीं क्या क्या लगते हैं, तो बड़ी कंफ्यूजन होती थी। और इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए ना इंग्लिश वालों ने इसके कुछ वर्ड दिए, मतलब इंग्लिश लैंग्वेज में। हिंदी में अगर रिश्ता देखोगे तो समझ में आ जाएगा। क्यों? अगर इंग्लिश में आपने कहा सिस्टर इन लॉ, चलो भैया मान लिया, तो सिस्टर इन लॉ जब बोला ना तो भाभी भी सिस्टर इन लॉ है, साली भी सिस्टर इन लॉ है, तो इसका मतलब यहाँ तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी, ननंद भी सिस्टर इन लॉ है। लेकिन इंग्लिश में जाएँगे तो सिस्टर इन लॉ का कंफ्यूजन क्या है, हिंदी में आप जानते हैं तो रिश्ता साली का अलग होगा, ननंद का अलग होगा, भाभी का अलग होगा, तो ये बड़ा कंफ्यूजन था। लेकिन फिर भी इसीलिए हम कहते हैं कि लास्ट जो माना जाता है वो क्या, इंग्लिश। तो बेटा इस चैप्टर को समझने के लिए ना आप पहले कुछ बेसिक सी बातें जान लो कि अगर ये चैप्टर है तो इसमें एक बात तय है कि आप ना हमेशा बस एक ट्री पे काम करना, और ये जो ट्री है ये ही इस पूरे चैप्टर का बेस है। और इस ट्री में ना हम ना ज्यादा जनरेशन पे बात ही नहीं करेंगे, हम सिर्फ कितनी जनरेशन पे बात करेंगे, तीन। इसका मतलब फर्स्ट जनरेशन, और ये वाले क्या है सेकंड जनरेशन, और ये वाले क्या है थर्ड। देखिएगा अगर बात करते हैं तो पूरे BLOOD RELATION के बीच में आपको सिर्फ दो ही जेंडर से मुलाकात करनी होगी, और होगी भी दो से ही। कौन कौन से, एक मेल से और क्या होगा फीमेल से। तो अगर मैं बात करूं पहली कॉमन बात को, तो ये ना शॉर्ट समझते जाना बेटा। एक किसके बारे में बात करेंगे, मेल के बारे में, और एक क्या बात करेंगे, फीमेल के बारे में। तो इसका मतलब एक तरफ क्या होगा पुरुष, और एक तरफ क्या होंगी? महिला। तो अगर ये चीजें चलेंगी तो कैसे जाएँगी, देखते चलो जरा। हमने कहा हम कितनी जनरेशन लेके चलेंगे? तीन। तो जो तीन जनरेशन लेके चलेंगे, मान लो सबसे पहली जनरेशन में मैं हूँ, यहाँ पे क्या हूँ? मैं। और अगर मैं यहाँ हूँ तो इसका मतलब जो मेरी जनरेशन में मैं यहाँ हूँ तो अब मुझसे बड़ी जो जनरेशन है वो कौन सी है? मेरे मम्मी पापा की। तो इसका मतलब सेकंड में हम किसको ले लेते हैं? मम्मी को। और किसको ले लेते हैं? पापा को। अगर इनसे भी बड़ी जनरेशन पे जाएँ तो इसका मतलब मेरे पापा या मेरी मम्मी के भी मम्मी पापा हैं, तो इसका मतलब उन्हें जो नाम दे देते हैं हम क्या दे देते हैं? ग्रैंडफादर। और या क्या दे देते हैं? ग्रैंडमदर। देख मेरे बच्चे, अगर इनमें दो वर्ड ना लिखे हो मैटरनल और पैटर्नल, तो इसका मतलब आप नहीं बता सकते कौन दादा है कौन ना, नाना है। क्यों? क्योंकि अगर ग्रैंडफादर है तो दादा के लिए भी ये लिखा जाएगा और नाना के लिए भी। बस क्वेश्चन में ये देखना पड़ेगा कि पी वाला है कि एम वाला है। एम वाला है तो इसका मतलब मम्मी का है, पी वाला है तो इसका मतलब क्या है? पापा का है। पैटर्नल मतलब पिताजी वाले और एम, एम वाला क्या है? मम्मी वाले। तो उसका तो नाना और क्या है? दादा। अब सवाल अगर यहाँ आ जाता है कि ये वाली चीजें हैं, तो समझो अगर मैं यहाँ हूँ तो एक बात तो तय है कि जो मेरे ब्रदर हैं या जो मेरी सिस्टर हैं या मेरे जो फ्रेंड्स हैं, इसका मतलब सारे के सारे लोग क्या हैं? मेरी जनरेशन के। तो सेम तरीके से इनके भी कोई ना कोई ब्रदर होंगे, सिस्टर होंगे, फ्रेंड होंगे, ये भी साथ ही होंगे। बीएसएफ याद रखना बस। अगर बात याद रखोगे तो कैसे याद रखोगे जरा समझो। भाई मम्मी के भी जो भाई होंगे उसका मतलब जो मेरे क्या लगते हैं? मामा। मम्मी की जो बहन है वो मेरी क्या लगती है? मासी। पापा के जो भाई हैं वो मेरे क्या लगते हैं? अंकल। पापा के जो बहन है वो मेरी क्या लगते हैं? बुआ जी। तो अगर आंटी को देखोगे तो बुआ जी भी कहलाएगी, आंटी को देखोगे तो मौसी भी कहलाएगी। अब सवाल में आपको हिंदी इंग्लिश में जब जाते हैं तो थोड़ी सी कंफ्यूजन रिश्तों पे होती थी, तो सवाल वालों ने उन सवालों को बदलना ही शुरू कर दिया। तो इस बेसिक चार्ट के बाद समझने के लिए जो मैंने समझाया जरा समझो मेरे बच्चे, ये पहली जनरेशन है, ये दूसरी जनरेशन है और ये कौन सी है? तीसरी। तो ध्यान से देखोगे तो जो जनरेशन ऊपर की तरफ जाएगी वो उससे क्या कहलाएगी? बड़ी। लेकिन एक बात और तय है कि जो उससे नीचे की तरफ आएगी वो उससे क्या कहलाएगी? छोटी। अब मैंने आपको क्यों ये चीजें बताई, क्योंकि मैं पूरा का पूरा चैप्टर ना सिर्फ और सिर्फ चार एरो पे करने वाला हूँ और वो चार एरो समझ लेना, सवाल क्या हो जाएगा? सोल्व। इसको समझाने के बाद जो समझाना था, देखो हमने कहा जो जो ऊपर की तरफ जाएगा इसका मतलब उस किसको बताएगा? बिगर को, बिग वाले पार्ट को मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ। और अगर नीचे की तरफ आएगा तो क्या होगा? स्मॉल वाले पार्ट को। लेकिन अगर इसी चीज के साथ मैं इक्वल वाले ये लूँ तो यहाँ पे ना एक टाइम में कंफ्यूजन आ जाएगी, क्योंकि ब्रदर ब्रदर या ब्रदर सिस्टर या यहाँ पे ब्रदर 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 या सिस्टर, इसका मतलब जो बहन भाई हैं वो भी एक ही इसमें होते हैं। और अगर हस्बैंड वाइफ की बात करूँ वो भी क्या होते हैं? एक। तो इस बात को समझने के लिए जरा बेटा समझो इधर की तरफ एक बार आके, ये पूरे चैप्टर में जो समझना है बस अब ध्यान से समझते जाना क्या है ये। अगर कोई एरो, एरो ऊपर की तरफ जा रहा है तो इसका मतलब वो किसको बताएगा? बड़े को।
अगर कोई एरो नीचे की तरफ जाएगा तो याद रखना किसको होता है, स्मॉल छोटे को। अगर एरो ये है एक ही फैमिली का बता रहा है तो इसका मतलब ये किसको बता सकता है, ब्रदर या सिस्टर को, या इधर की तरफ भी क्या बता सकता है, ब्रदर या सिस्टर। लेकिन बेटा अगर ये वाला एरो है जो एक दूसरे की तरफ तीर निकाल के खड़े हुए सामने से ही हूं, तो इसका मतलब ये दोनों है हस्बैंड और वाइफ। ये दोनों क्या है, हस्बैंड और वाइफ, जो एक फैमिली के तो है नहीं, लेकिन अलग अलग फैमिली से आके दोनों एक दूसरे के साथ क्या है, मिले हैं। एच डब्ल्यू जैसे होमवर्क नहीं होता था हमारा, तो दोनों एक साथ ही काम करते हैं घर पे। अब जैसे ये चलेगा तो क्या चलता है क्या नहीं, आप इस चीज को चलते हुए सवाल को कैसे समझना जरा समझो। लेकिन उससे पहले हमने कहा इस चैप्टर में सिर्फ आपके सामने क्या है, दो जेंडर हैं, एक क्या है मेल और एक क्या है फीमेल। तो इसका मतलब जो मेल होगा उसे मैं डिनोट करता हूं किससे, प्लस से, और जो फीमेल होगी उसे मैं डिनोट किससे करता हूं, माइनस। जिसमें प्लीज कोई दिल पे ना ले कि कोई प्लस है कोई माइनस नहीं, बस दी गई बातें सब काल्पनिक है जिसका आपके वास्तविक जीवन से कोई संबंध है नहीं। तो यहाँ पर सवाल को समझिएगा, उससे ज्यादा नहीं। हमने क्या बोला, मेल डिनोट करेगा प्लस, फीमेल डिनोट करेंगे माइनस। बड़े वाला एरो ऊपर की तरफ जाएगा तो क्या है बड़ा, नीचे की तरफ आएगा तो छोटा, बराबर होगा तो दो केस में होगा, ब्रदर सिस्टर में या क्या हस्बैंड वाइफ। तो हस्बैंड वाइफ वाले में तो बेटा दोनों एक दूसरे की तरफ ये एरो तीर ये वाला, और ये एक दूसरे के रेसिप्रोकल या अपोजिट में देख लेंगे तो क्या होगा इनका ब्रदर एंड सिस्टर वाला। अब आपसे क्या सवाल पूछता है और कैसे बनता है सवाल, तो जरा देखो। इसको भी एरो के मैं यहां लेके आ जाता हूं। हमने क्या बोला, एक तरफ हस्बैंड वाइफ हो सकते हैं, तो इसका मतलब ये एरो किसको था, हस्बैंड एंड। अब ना जब तक किसी का नाम मेंशन हो और उसका जेंडर मेंशन ना हो तब तक आप उसे अपनी साइड से ना बेटा कोई रिलेशन का नाम मत दीजिएगा। मतलब आपने सुना कि नाम बबीता है और आपने क्या कर दिया, माइनस कर दिया क्योंकि फीमेल नहीं, फिर तो आप कंफ्यूज करेंगे। तो बहुत सारे नाम ऐसे हैं जो ना मेल और फीमेल के दोनों को सेम होते हैं। जैसे राजेश नाम है, तो अगर राजेश नाम है तो इसका मतलब तो मेल का अलग होगा फीमेल का अलग नहीं। आपने बहुत जगह देखा होगा राजेश नाम मेल का भी होता है और क्या होता है फीमेल का भी होता है। आप मुकेश नाम देखिएगा तो मेल का भी होता है क्या फीमेल। तो पहली बात याद रखिएगा, किसी के नाम से उसका जेंडर आप डिसाइड नहीं करेंगे, बिल्कुल ध्यान में रखना। अब जैसे मैं एक सवाल ले रहा हूं, ध्यान से सुनना और उसको करना क्या है, क्योंकि आज के जो मैक्सिमम सवाल हैं इंपॉर्टेंट और यही आपके एग्जाम में आते हैं और यहीं से ही सवाल बनेगा, ये ध्यान रखिएगा। वो क्या कहता है समझो, वो आपसे बोलता है कि A is father of B. क्या बोलता है, A is father of B. तो मेरे बेटे जिसका क्लियर है वो ए है, जो क्या है फादर है, और वो किसके फादर है, बी के। तो बी उनसे बड़े तो नहीं हो सकते, बी उनसे क्या होंगे छोटे, और जो छोटा होगा इसका मतलब उसका एरो हमेशा क्या जाएगा नीचे की तरफ, मैंने आपको बताया था। तो इसका मतलब यहां से क्या लिख देते हैं बी। अब देखो इसने कहा A is father of B, तो बी के बारे में क्लियर नहीं है कि बी उनकी डॉटर है या बी उनका क्या है, सन है। तो इसका मतलब दोनों में क्या है, कंफ्यूजन रहने दो। आगे सवाल कहता है ये वाली बात कि C, she is daughter of E, she is daughter of E. तो मेरे बच्चे जो सी है वो क्या है, डॉटर है। इसका मतलब इसके लिए एरो क्या होगा, माइनस। और वो डॉटर किसकी है, ई की। तो ई इसका मतलब उनसे क्या होंगे, बड़े। ई उनसे बड़े तो होंगे, लेकिन ई के बारे में भी ये नहीं पता चल पा रहा कि उनकी मदर है, ई उनके क्या है, फादर। और मैंने क्या बोला, जब तक जेंडर क्लियर नहीं आप सवाल को आगे नहीं बढ़ाएँगे। अब सवाल यहां से आगे आगे बढ़ जाता है और कहता है क्या कि F is brother of E. क्या बोल रहा हूं मैं, F is brother of E. तो मेरे बच्चे ब्रदर है, तो मैंने क्या बोला था कि जो ब्रदर और सिस्टर होंगे उनके लिए एरो क्या होगा, सेम। तो इसका मतलब सेम पैरेलल लाइन होगी तो एरो क्या होगा, ये वाला। तो ये कहना चाहता है कि जो ई एफ जो है वो क्या है, ब्रदर है। और ब्रदर किसके हैं, E. Still we don't know about that कि what is the gender of E. तो ई के बारे में तो पता ही नहीं चल पा रहा, नहीं पता चल रहा तो छोड़े रखो। आगे एक लाइन आती है और वो कहती है आपसे कि B and C are brother and sister, B and C is brother and sister. तो बेटा सी तो सिस्टर है, तो इसका मतलब बी क्या है, ब्रदर है। और अगर ब्रदर है तो इसका मतलब ये दोनों आपस में क्या है, बहन भाई। अच्छा अगर ध्यान से देखोगे तो ये दोनों आपस में क्या हुए हैं, बहन भाई। देखो एरो ना मदद करेगा, बार बार आप यहाँ ब्रदर लिखो, यहाँ सिस्टर लिखो, यहाँ पर हस्बैंड, यहाँ वाइफ, तो आप ना टाइम खराब करोगे। एरो ना और ये माइनस प्लस आपको आसान करा देगा। तो इसका मतलब यहां से ही कहता है दोनों बहन भाई। मेरे बेटा ये पता था ये इसके क्या है, फादर। अच्छा एक बात बताओ, ये अगर इनके फादर हैं तो इसका मतलब ये इसके क्या है, बहन। तो ये इसके भी क्या है, फादर। अब जब फादर हैं तो इसका मतलब भैया ये दोनों आपस में क्या है, बहन भाई। अब ये बताओ जब फादर मिल चुके हैं तो इसका मतलब मिली कौन नहीं होगी, मदर। तो इसका मतलब जो ई है वो इनकी क्या हो जाएंगी, मदर। और अगर ई मदर हो जाएंगी तो ए और ई आपस में क्या हो जाएंगे, हस्बैंड एंड वाइफ। अब जो सवाल पूछता है उस लाइन को जरा ध्यान से देखना। देन हाउ इज ई, तो आपसे सवाल कुछ इस तरह पूछेगा, ये लाइन बस बेटा याद रखना कहीं सवाल। Then how is E related with A, तो बताइए ई का संबंध, ई का संबंध ए के साथ क्या है। अब देखो याद रखना, जब भी सवाल का जवाब दो ना, पूरा सवाल सोल्व करने के बाद कहीं गलती कर बैठो तो इससे बचाने को बता रहा हूं बेटा। जहां रिलेटेड लिखा हो और जहां हिंदी में का लिखा हो तो एक बात याद रखना, रिलेशन ना इसके बारे में पूछ रहा है, रिलेटेड से जो होगा पहले और का से जो क्या होगा पहले। तो हिंदी वाले किसको याद रखेंगे, का से पहले को, और ई वाले इंग्लिश वाले क्या रखेंगे, रिलेटेड। तो रिलेटेड से पहले क्या ना ई, तो इसका मतलब आपको ये बताना है कि ई कौन है, किसके रेस्पेक्ट में, ए। तो बेटा जब ई और ए हस्बैंड एंड वाइफ है और बताना किसके बारे में, ई, तो इसका मतलब जो ई होगा वो मेरा क्या है, वाइफ। तो जो मेरा आंसर होगा इस सवाल का क्या होगा, वाइफ। आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा, और अगर नहीं भी समझ में आया तो एक बार देख लेते हैं इसका सवाल ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। चलिए देख लेते हैं, आ जाइएगा। आपके सामने एक सवाल होगा, क्या है सवाल देख लेते हैं।
जस्ट ए मिनट जी, आपकी स्क्रीन पे एक सवाल आया होगा, तब तक मैं इसको रब कर देता हूं, देखिएगा पढ़िएगा उसको क्या लिखा हुआ है जी। इन्होंने लिखा है क्या, इन्होंने लिखा हमारे सामने ये कि A is father of C. तो क्या बोल रहे हैं, A is father of C. तो मेरे बेटा जो ए है वो क्या है, फादर है। किसके फादर है, सी के फादर है। ये लो जी, A is father of C, तो जो फादर वही ऊपर जाएंगे, सी क्या जाएंगे नीचे। आगे कहते हैं D is son of B. जब कोई चीज एक साथ कनेक्ट ना हो रही हो तो टेंशन मत लेना, जैसी पहली लाइन बनी हो, चाहे वो हॉरिजॉन्टल हो चाहे वर्टिकल, उसके बाजू में वैसी बना देना, लेफ्ट राइट वो आप लोगों की पसंद है, मैं उसमें मना नहीं करूंगा। तो इन्होंने बोला D is son of B, तो बेटा जो डी है वो सन है, और सन किसका है, बी का। तो इसका मतलब डी तो सन है, लेकिन बी का तो जेंडर क्लियर नहीं कि बी मम्मी है कि पापा है, छोड़ दो। आगे कहता है आपसे if C is sister of D, now ये कहना चाहता है C is sister of D, तो सी क्या है, सिस्टर है, किसकी सिस्टर है, डी की, कोई दिक्कत नहीं। इसका मतलब ये आपस में क्या है, बहन भाई। अगर मैं इस सवाल का जवाब दूं ये दोनों ब्रदर एंड सिस्टर हैं, तो इसका मतलब सीधी सी बात है ए इनके क्या है, फादर, और अगर ए इनके फादर है तो डी सन किसका था, बी का, तो इसका मतलब बी जो हो जाएंगे इनकी क्या हो जाएंगी, मदर। तो इसका मतलब ये आपस में दोनों क्या हो जाएंगे, हस्बैंड एंड वाइफ। सवाल आगे भी कहता था क्या, then how is B related to A, बस यही पूछा, then how is B related to A. अच्छा एक लाइन छूट गई थी तो कोई बात नहीं, इसका कनेक्टिंग था नहीं। देखो इन्होंने बोला है E is brother of A, कोई दिक्कत नहीं आती बेटा, ए यहां था, ई इनका क्या है, ब्रदर है, तो इसका मतलब ये दोनों आपस में क्या है, बहन भाई, वो सॉरी भाई भाई हैं। तो सवाल ने मुझसे यही तो पूछा था, then how is B, then how is B related to A. देखो मैंने क्या बोला था, बी रिलेटेड टू ए, तो रिलेटेड है इससे पहले कौन है, बी, तो इसका मतलब सवाल में जवाब किसका देना है, बी। तो जो बी है इन दोनों में क्या है, ये इनके थे हस्बैंड, ये इनके हैं वाइफ, तो इसका मतलब जो आंसर आएगा वो क्या है, वाइफ। देखो तुम लोगों के पास ऑप्शन में है क्या ऐसा ऑप्शन, देखोगे तो ध्यान से दिख जाएगा आपको, आपका ऑप्शन दिख रहा होगा कौन से वाला ऑप्शन, नंबर डी, तो यही मेरा क्या होगा, आंसर होगा। आशा करता हूं समझ में आ रहा होगा आप लोगों को। तो एक बार एक सवाल और देख लें ताकि सवाल क्लियर हो जाए अच्छे से। एक सवाल और, उसके बाद कुछ होमवर्क के सवाल होंगे, कुछ क्वेश्चंस आगे बनेंगे, मैं बता के चलता हूं। देखिएगा क्वेश्चन नंबर टू कहता है दयाज ब्रदर इज अनिल। क्या बोलता है, दयाज ब्रदर इज अनिल। तो जो दया का भाई है वो कौन है, अनिल है। तो इसका मतलब दया का जो भाई है वो क्या होगा, सेम लाइन में, तो ए कौन हो जाएगा, भाई। इसका मतलब दया का जो भाई है वो कौन है, अनिल। बेटा नाम लिखने की पूरी जरूरत नहीं जब तक एक ही अल्फाबेट के कई सारे नाम ना आए। आगे कहता है Daya is son of Chandra. और देखो ये जो दया साहब हैं ये क्या है, सन है, तो सन है तो इसका मतलब क्या है, प्लस है, लेकिन सन है किसके, चंद्रा के। तो इसको थोड़ा सा एक बार नीचे कर लेते हैं क्योंकि ऊपर आपकी स्क्रीन पर है, मिस हो जाएगा ये। हमने यही लिख दिया एज इट इज, दया भी, और ये क्या है। अब इन्होंने कहा कि जो दया है वो सन है किसके, चंद्रा, चंद्र के, तो चंद्र इसका मतलब क्या है, बड़े हैं। अब चंद्र के बारे में क्लियर नहीं था, छोड़ दो। आगे कहता है Vimal is father of Chandra. जो विमल है वो किसके फादर है, चंद्र। इसका मतलब चंद्र है उनसे भी ऊपर कौन है, विमल है।
और वो क्या है, फादर है। ठीक है जी। आगे इन्होंने पूछा how is Anil related to Aman. बेटा विमल के बारे में पूछ रहे हैं कि अनिल के बारे में पूछ रहे हैं, तो सवाल ने पूछा how is Anil related to Vimal, इसका मतलब वी के बारे में। और अभी मैंने बताया जो रिलेटेड से पहले होगा सवाल का जवाब उसके रेस्पेक्ट में ही दिया जाएगा। तो हिंदी वाले से भी तो यही पूछ रहे हैं, लिखा हुआ है कि बताइए अनिल का, तो अनिल का पूछेंगे तो अनिल का विमल के साथ संबंध पूछ रहे हैं। तो बेटा का से पहले कौन है, अनिल, और अनिल मेरा कहाँ है, यहां। जनरेशन, जनरेशन कितनी है, तीन। बेटा अगर ये जनरेशन, ये जनरेशन, ये, तो ऑब्वियस सी बात है अगर ये बेटा होगा तो ये पापा होंगे, ये क्या होंगे यहाँ पे, ग्रैंडफादर होंगे। पापा मतलब यहाँ जेंडर क्लियर नहीं, मैंने नहीं। बेटा अगर तीसरी जनरेशन ऊपर से नीचे की तरफ आएगी तो बड़े वाली ग्रैंडफादर में बदलेगी और नीचे वाली क्या हो, ग्रैंडफादर, ग्रैंडसन या ग्रैंड डॉटर में। तो प्लस है तो इसका मतलब क्या होगा, ग्रैंडसन। एक बार ये देखो कि तुम्हारे ऑप्शन में ग्रैंडसन वाला कोई ऑप्शन है क्या, अगर होगा तो वही मेरा क्या होगा जवाब। देखो आंसर ना डाउट करने के लिए बेटा दोनों देगा, ऑप्शन नंबर डी भी देगा, ऑप्शन नंबर क्या है बी, लेकिन सवाल किसके बारे में पूछ रहा है, अनिल, तो इसका मतलब जो जवाब होगा वो क्या होगा मेरा ऑप्शन नंबर बी, यही मेरा क्या होगा करेक्ट आंसर। आगे बढ़ेंगे तो आगे के जो बढ़ने वाले सवाल नंबर तीन, सवाल नंबर चार, ये आपका क्या होगा होमवर्क होगा। उसके बाद एक बार आगे देखते हैं क्या, ये पांच नंबर आपका क्या होगा होमवर्क होगा। सिक्स वाला नंबर मैं आपको क्या कर देता हूं समझा देता हूं। उसके बाद कुछ सवाल और होमवर्क होंगे जिनके आपको मुझे क्या देने हैं जवाब देने हैं। देखिएगा क्या है सवाल। सवाल कहता है A and B are sisters. मैंने कहा बेटा आप अगर समझ लिया ना तो फिर मैं दोबारा एक बात ही बता रहा हूं, बस चार बातें याद रखना। जब तक किसी का जेंडर क्लियर नहीं तब तक आप प्लस माइनस मतलब मेल फीमेल डिनोट नहीं करेंगे, पहली बात। दूसरा, जनरेशन कितनी होंगी, तीन। कौन कौन सी, मेरे वाली, मुझसे बड़े वाली और उनसे बड़े वाली। मतलब अगर बेटा है तो पापा है तो उसके बाद क्या है, दादाजी हैं, बेटी है तो मम्मी है, उनके बाद क्या है, नानी या दादी जी है। क्लियर है? आओ अब <clears throat> तीसरी बात, हम जेंडर को डिनोट करने के लिए कौन से दो साइन लेंगे, देख एक प्लस का और एक क्या है माइनस। प्लस किसके लिए आएगा मेल, माइनस किसके लिए आएगा फीमेल। और जो जेंडर बराबर होंगे वो कितने हो सकते हैं, दो, या तो क्या होगा उसका मम्मी पापा वाला होगा या फिर क्या होगा ब्रदर एंड सिस्टर वाला। सेम जनरेशन साथ साथ चलेंगे। क्लियर है? चलो अब देखो सवाल ने कहा A and B are sisters, तो इसका मतलब ए <coughs> सॉरी और बी क्या है, सिस्टर्स हैं, तो इसका मतलब दोनों की दोनों क्या है, बहनें, कोई टेंशन नहीं, दोनों सेम जनरेशन की हैं। आगे कहता है R N S R brother. बेटा मैंने क्या बोला, अगर कोई भी लाइन वर्टिकल हो तो वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल हो तो हॉरिजॉन्टल, दूसरी लाइन अगर नहीं कनेक्ट तो उसी के जैसी बना दो। इसने कहा क्या हमसे कि R S N R brother, तो जो आर है और जो हमारे पास क्या है एस है, वो दोनों क्या है भाई, ये लो जी दोनों को भाई बना देते हैं।
आगे क्या कहना है, A's daughter is R sister, ये कहना चाहते हैं जो ए है उनकी जो डॉटर है, तो इसका मतलब जो ए होंगे उनकी डॉटर बड़ी होंगी कि छोटी होंगी? छोटी होंगी। और बेटा जो छोटी होंगी तो सीधी बात है जनरेशन में क्या आएँगे, नीचे। डॉटर है लेकिन नाम नहीं पता कौन है, कोई बात नहीं, नहीं नाम रखते लेकिन जेंडर तो पता है ना। कहते A's daughter is R sister, इसका मतलब जो ए की डॉटर है वो आर की क्या है, सिस्टर। और अगर सिस्टर होगी तो इसका मतलब जनरेशन सेम होगी कि अलग होगी? सेम होगी। तो सेम होगी तो इसका मतलब यही मिल जाएँगे। अच्छा अगर ये सेम हो जाएँगे तो एक बात तो कंफर्म पक्का पक्का ये हो जाएगा ना, ये तीनों आपस में क्या होंगे, बहन भाई होंगे। और अगर तीनों आपस में बहन भाई होंगे तो ऊपर जो थी ये वाली भाई इनकी अगर ये बेटी है तो इसका मतलब ये इनके क्या होंगे, बेटे, ये भी इनके क्या होंगे, बेटे। तो इसका मतलब इन सब की ये क्या कहलाएँगी, मदर। और हम जानते हैं जो मदर की बहन होती है या तो आंटी कहलाएगी और हिंदी में क्या कहलाएगी, मौसी। तो सवाल देखते हैं उन्होंने हमसे क्या पूछा है। इन्होंने पूछा है क्या, how is B related to S. देख मेरे बेटा इसने पूछा how is B, मैं बार बार इसी बात पे इसलिए दे रहा हूं क्योंकि आप ना सारा सवाल करके बेटा इसी में गड़बड़, आप एस का रिलेशन बता दोगे। तो इसने क्या पूछा है, बी का संबंध किसके रेस्पेक्ट में, एस। तो मेरे बेटा बी तो कहाँ है यहाँ, एस मेरा कहाँ है यहाँ, क्योंकि एस के लिए इनकी क्या है, मम्मी, तो मम्मी की बहन क्या होगी, मासी। तो बी इन लोगों की क्या लगेगी, मासी। तो इसका मतलब जो मासी है वो ऑप्शन में देख लेते हैं, ऑप्शन नंबर हमारा किसके पास जाएगा, ऑप्शन नंबर डी के पास। यही मेरा क्या होगा, जवाब। आगे का जो सवाल होगा ये भी आपका होमवर्क होगा, उसके बाद भी आगे आपका होमवर्क होगा, क्योंकि इससे ना एक चीज आ जाती है होमवर्क से बेटा जी आप ना पूरे वीडियो ना सक्सेस हो जाती है। लाइक सब्सक्राइब वाली बात आप साइड में रखिएगा फिलहाल के लिए, वो हमारे लिए मेंशन ही नहीं करता, आप भी नहीं करें तो कोई फर्क ही नहीं है। बस आप एक बात याद रखिएगा कि आप ना अपने एग्जाम को क्लियर करने के लिए बार बार मौके नहीं लेंगे, तो एक बार ऐसे पढ़िएगा कि वो समझ में आ जाए। और देखिए आप जितनी ज्यादा वीडियो देखेंगे तो हर वीडियो पढ़ाने वाले का अपना एक तरीका है, आपको ये लगे तो अच्छी है, जो आपको सबसे ज्यादा समझ में आ जाए मान लीजिएगा वही वीडियो क्या है अच्छी। और उसके बाद बार बार ऑप्शंस मत लीजिएगा कि इसके बाद अलग इसके बाद अलग, वरना आपको कंफ्यूजन बढ़ती चली जाएँगी, क्योंकि हर टीचर के पढ़ाने का अपना एक तरीका होता है। चलिएगा क्वेश्चन नंबर नाइन के बाद अगर आप आएँगे तो क्वेश्चन नंबर टेन जो है बेटा ये एक बड़ा सा सवाल है, तो एक बार मैं इसको नाइन को करा देता हूं, ये देख लीजिएगा, फिर उसके बाद कुछ होमवर्क होंगे। और इसका एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट जो है जिसमें आपने बहुत बार सुना होगा, he is father of mother of son of daughter of फलाना का ढिमकाना, जो भी होगा बड़े परेशानी वाला है वो, तो उसको कैसे करेंगे वो बड़ा आसान तरीका बताऊँगा, देखते जाइएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है क्या कि K is brother of X, तो जो के है वो क्या है, ब्रदर है, और जो ब्रदर है बेटा वो किसका है, एक्स का, तो इसका मतलब भैया दोनों एक्स क्या हो जाएगा यही। आगे हमसे कहना चाहता है क्या कि Z is x सन, कि जो जेड है वो पुत्र किसका है, एक्स, जेड इज एक्स, तो एक्स मेरे पास अगर यहां है तो इसका मतलब जेड इसके सन के रूप में कहां जाएँगे, नीचे के सन है, तो इसका मतलब क्या होगा, प्लस। बस ये पॉजिटिव निगेटिव जरूर चलना, मतलब मेल और फीमेल भूलना मत। P who is daughter of K, जो पी है वो डॉटर किसकी है, के। चलो भाई पी अगर डॉटर है किसकी, के के, तो जेंडर क्लियर है।
और कहते हैं P who is daughter of K is married to N, इसका मतलब किसके साथ मैरिड है, एन के साथ। और अगर एम के साथ मैरिड है एन के साथ, तो इसका मतलब एन से ऑब्वियस सी बात है इनके क्या हो जाएँगे भाई, लड़की की शादी जो हुई तो इसका मतलब हस्बैंड हो गए। तो पी क्या चले जाएँगे यहाँ पे, ये क्या P who is daughter of K is married to N, husband wife हो यहाँ। कहते हैं G and K are sisters, इसका मतलब जो जी एंड क्या पूछ रहा है कि G and X are sister, sorry मैंने गलत पढ़ा पहले, तो G and X are sister, तो बेटा एक्स भी इसका मतलब क्या हो जाएगी फीमेल, और जी इनकी क्या है सिस्टर, इसका मतलब ये दोनों आपस में क्या है बहन भाई। तो अगर दोनों भाई भाई हैं तो मैं तो ये कह सकता हूं इन तीनों ही आपस में क्या है बहन भाई हैं। चलो आगे कहता है then how is G related to Z, तो ये पूछना चाहता है how is G related with Z, तो जी के बारे में पूछ रहा है। मेरे बेटा एक बात बताओ, अगर ये दोनों आपस में, ये दोनों बहन भाई थे तो ये तो इसका क्या है यहाँ पे बेटा है, और जो बेटा है उसका रिलेशन उसकी बहन के साथ पूछा जा रहा है, तो जो बहन होगी वो ऑब्वियस सी बात है दोबारा से क्या होंगी मौसी, और मौसी को इंग्लिश में क्या बोला जाता है आंटी, तो इसका मतलब जो इस सवाल का जवाब होगा वो भी क्या होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ेंगे, सवाल आपका होमवर्क होगा, इसके बाद भी सवाल आपका होमवर्क होगा, इसके बाद एक नेक्स्ट सवाल होगा, ये भी आपका क्या होगा होमवर्क। लेकिन लास्ट में ना एक चीज है जिस क्वेश्चन को मेरे को आपको कराना था, और ये सवाल होते हैं वो वाले सवाल जिसमें आप ना पॉइंटिंग टुवर्ड्स अ वुमन या पॉइंटिंग टुवर्ड्स अ फोटोग्राफ और ये करते हैं। तो इस सवाल को समझने के लिए ना एक बार आ जाएगा दोबारा से, और यही सवाल आज तक का एक लौता ऐसा सवाल है जो अभी ना रिसेंटली केवीएस में और एन उसके जो आपका यूजीसी नेट वाला होता है उसमें रिपीटेड सेम है, तो देख लीजिएगा कैसा है। ये कहता है pointing towards a woman said she is daughter of mother of father of my mother's daughter. कितने सारे रिश्ते हैं, तो इसका मतलब पहली बार तो दिल करेगा छोड़ना कुछ ना, लेकिन बेटा छोड़ने का भी क्या फायदा, एक नंबर छोड़ के जाओगे, नेट वाले दो नंबर, क्योंकि एक क्वेश्चन है नंबर कितना होगा डबल। तो इस बात को ना साइड में रखते हुए एक बार इसके साथ ना थोड़ा सिलसिला रिश्ता बना लेते हैं इस सवाल के साथ। ये क्या कहता है देखो, अगर मैं क्यों लिख रहा हूं तो पहले समझना, she is daughter और she is daughter of mother of, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं आप देखते जाइएगा, मदर ऑफ, और उसके बाद क्या लिखा है मैंने father of, mother of, father of, उसके बाद क्या कहते हैं my mother's daughter, my mother's daughter. अच्छा ये तो इंग्लिश मीडियम वाले हैं, लेकिन सवाल तो जैसे यूपीटी पार्टी वाले या कोई भी देखेगा तो वो बोलेगा उनका मीडियम ना थोड़ा हिंदी में ज्यादा होता है। तो बेटा एक बार हिंदी भी देख लेते हैं। देखो क्या कहता है, वह मेरी माँ की बेटी बेटी के पिता के पिता की पिता की माँ की बेटी है। एक बार तो ऐसी चीजें ना पढ़ते हिंदी में ना कुछ और ही फील आता है हिंदी को पढ़ते टाइम ना। हाँ चलेगा, क्या है जरा एक बार समझ लेते हैं, सवाल बात है ध्यान पे। मेरे बेटा जो बच्चा इंग्लिश मीडियम है ना वो सवाल को पॉइंटिंग टूवर्ड्स है वो तो हटाओ, जो भी है उसको बाद में देखेंगे। इसका अंदर मेन सवाल है ये वाला, ये इंग्लिश मीडियम के लिए और ये क्या है हिंदी मीडियम के लिए। तो इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम वाला ना बस एक बार काम करो, जो करना है बता रहा हूँ, आसान होगा सवाल, बस समझने के लिए एक सेकंड ना ध्यान से देखना। बेटा यहाँ ना हिंदी इंग्लिश में ये देखो कितनी बार इंग्लिश वाले में ऑफ आया और हिंदी वाले में का, जितनी बार ऑफ है और हिंदी में जितनी बार का है इसका मतलब रिलेशन उतने ही है। जैसे यहाँ पहली बार ऑफ आया, फिर यहाँ दूसरी बार ऑफ है, उसके बाद यहाँ क्या है तीसरी बार। इसका मतलब ये जो रिलेशन है ना आपको तीन तरफ लेके जाएगा। हिंदी वाले में क्या कहता है, एक बार की है, फिर यहाँ पे की है, फिर यहाँ पे की है और यहाँ पे क्या है की। इसका मतलब जब भी, तो याद रखना जो इंग्लिश मीडियम वाला होगा इस सवाल को ना लास्ट से स्टार्ट करना, start from the last, start from last. और अगर हिंदी वाला होगा तो इसे क्या करेगा, इसे, इसे क्या करेगा लास्ट से स्टार्ट फ्रॉम द, इसे क्या करेगा स्टार्टिंग से ही करेगा, इसे, इसे क्या करेगा स्टार्टिंग से ही। कैसे करेगा देखो, मैंने क्यों हिंदी में शुरू से लिखा, जरा इंग्लिश वाले समझो पहले। ऑफ है तो इसका मतलब ऑफ के बाद ही इकलौता है, ये ऑफ है तो इसके मतलब ये एक है, और ये ऑफ है तो ये एक है, और ये एक है। इसका मतलब जितने भी इसके आगे पीछे जो लिखा एक रिश्ता। देखो बेटा ऑफ के बाद एक दिख रहा है ना, तो ये कहता है माई मदर्स डॉटर। एज्यूम करो खुद को, माई मदर मेरी मम्मी, मेरी मम्मी की जो डॉटर है इसका मतलब मेरी क्या है बहन है। बस कुछ मत सोचो, अपने पे एज्यूम करो, छोड़ते चलो। माई मदर्स मेरी मम्मी, मेरी मम्मी की डॉटर क्या है मेरी डॉटर, अच्छा ओ सॉरी मेरी मम्मी की जो डॉटर है वो मेरी क्या होंगी बहन। अच्छा मेरी बहन के आगे आ जाएगा पिता, तो इसका मतलब जो मेरी बहन के पिता है वो क्या है मेरे पिता, इसका मतलब मेरे फादर हुए। आगे जाओगे तो मेरे फादर की क्या पूछ रहे हैं मदर, तो इसका मतलब जो मेरे फादर की मदर होंगी वो मेरी क्या होंगी दादी, मतलब ग्रैंड मदर होंगी। अच्छा मेरी दादी की जो डॉटर होंगी, इसका मतलब मेरी दादी की डॉटर और मेरे पापा की जो बहन दोनों क्या होंगी सेम, और तो मेरे पापा की जो बहन लगती है वो मेरी हमेशा क्या लगेंगी बुआ जी। इसका मतलब मेरी दादी की जो बेटी होगी मेरी क्या लगेंगी बुआ जी। सवाल ने उसी का पूछा था, तो इसका मतलब जो आंसर होगा वो क्या होगा आंट होगा। इंग्लिश वाले मैं दोबारा बता रहा हूं, जब भी पढ़ेंगे तो कहां से पढ़ेंगे लास्ट से। माई मदर्स डॉटर मेरी, माई मदर्स डॉटर इसका मतलब मेरी बहन, मेरी बहन के पापा मेरे पापा, मेरे पापा की मदर मेरी दादी, मेरी दादी की बेटी क्या है मेरी बुआ जी। सवाल खत्म।
यहाँ से मेरी माँ की बेटी, तो इसका मतलब मेरी मम्मी की जो बेटी है वो मेरी बहन ही हुई कि नहीं, और बेटी के जो पिता है इसका मतलब मेरे पिता हुए, और जो मेरे पिता की मम्मी है वो मेरी क्या हुई, दादी, और मेरी दादी की जो बेटी है वो मेरी क्या होंगी, बुआ जी। तो इसका मतलब बेटा जिस सवाल को आप समझते हैं ना कि वो सबसे मुश्किल वाला होगा, वो सबसे आसान सिर्फ दो वर्डों से हो सकता है, किससे, ऑफ से, और किससे हो सकता है, का से। तो इसका मतलब ये इस पूरे सवाल का क्या था जवाब, तो जो आंसर होगा क्या होगा, बुआ जी, या फिर क्या होगा, आंटी या आंट। अब देख लो अगर इस ऑप्शन में ऐसा कोई ऑप्शन है, हाँ है, कौन से वाला, ऑप्शन नंबर सी, तो यही मेरा क्या होगा आंसर। तो अब ये जो आंसर हो जाएगा ये आपका हमारी तरफ से क्या था, BLOOD RELATION का एक आसान सा टॉपिक था जो आपके एग्जाम में आया, और भगवान करे कि पता नहीं कब सरस्वती माता आ जाती हैं तो इसमें से एक सवाल मिल जाए और आपका दो नंबर और एक नंबर क्या हो जाए, सही हो जाए। तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए ROHIT VAIDWAN को दीजिएगा इजाजत। मिलते हैं नई क्लास में। जय हिंद, जय माता दी, बाय।